चलो भाई, दोसर फसिला है जिन्हर। अब हमरे मन देखब कि जिन्हर कर उन्नत प्रभेद कौन कौन है, तैयार होए दिन कतना दिन में ये तैयार हो जायल, इकर औसत उपज हमरे मन के कतना भेटायल और इकर विशेष गुण का का है। तो पहिल उन्नत प्रभेद है सुआन। इ तैयार हो जायल 100 दिन में और इकर औसत उपजा भेटायल 40 से 50 क्विंटल प्रति हेक्टर। इकर विशेष गुण है संकुल किस्म, दाना पुष्ट, चमकेक वाला, नारंगी रंगक, उभरल, पत्र लांछन रोधी और रबी लगिन बेस। दोसर उन्नत किस्म है HQPM 1। भाई ई तैयार हो जाए 110 दिन में। इकर औसत उपजा है 55 क्विंटल प्रति हेक्टर और इकर विशेष गुण है बगरा गुणवत्ता संकर किस्म। तीसरा है बिरसा मक्का 1। भाई ई तैयार हो जाए 85 दिन में और इकर औसत उपजा है 30 से 40 क्विंटल प्रति हेक्टर। इकर विशेष गुना है संकुल किस्म, दाना पुष्ट और पियर रंग। चौथा है बिरसा विकास मक्का 2। भाई ई तो बहुत कमे दिन में तैयार हो जाए, 75 दिन में। इकर औसत उपजा है 40 से 45 क्विंटल प्रति हेक्टर। भाई इकर विशेष गुण का का है से के देखब। संकुल किस्म, दाना पियर, पुष्ट, चमकेक वाला, पत्र लांछन रोधी, रबी लगिन बेस, बगरा गुण वाला किस्म। पचवा है प्रिया। ई तैयार हो जाल 90 दिन में और इकर औसत उपजा है 30 क्विंटल प्रति हेक्टर। इकर विशेष गुण है मीठा मक्का, संकुल किस्म, सामान्य जिन्हर कर तुलना में 30 शर्करा कर मात्रा ऐत का होल, पत्र लांछन रोग 53 लगिन सहनशील। भाई ई तो होलक उन्नत प्रभेद कौन कौन है। अब उन्नत प्रभेद तो हमरे के भेटालक, उके लगायक लगिन खेत कर तैयारी तो करेक पड़ी। खेत कर तैयारी करेक में कौन कौन गोइठ कर ध्यान रखे चाहिए, ई सब के देखब। पहिला है जखन खेत कर तैयारी करेक बेरा रहे तखन प्रति हेक्टर 100 से 150 क्विंटल गोबर कर सड़ल माइंद के या कंपोस्ट कर प्रयोग करें। दूसरा है भूमि के इतना जोतें कि माटी भुरभुराएक लगे। तीसरा है बुने कर एक महीना आगे है चूना कर प्रयोग करके उकर आमद के दूर कर देख चाहिए। चौथा है दिया लगिन जोतेक बेरा मिथाइल पाराथियोन दो प्रतिशत, धूरा पच्चीस प्रतिशत किलोग्राम प्रति हेक्टर कर दर से प्रयोग करें। चलो आगे देखब कि बुने कर बेस बेरा का है। खरीफ फसल लगिन मई कर आखिरी हफ्ता से जून कर आखिरी हफ्ता तक कर देख चाहिए। रबी फसल ले पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर तक करे चाहिए। बिहीन कर दर का रहे चाहिए जिन्हर के 20 किलोग्राम प्रति हेक्टर में लगाए चाहिए। दर कर दूरी कानियर रखें, इके देखो खरीफ फसल ले दर से दर कर दूरी 75 सेंटीमीटर और पौधा से पौधा कर दूरी 25 सेंटीमीटर बेस रहेल। रबी फसल ले दर से दर कर दूरी 60 सेंटीमीटर और पौधा से पौधा कर दूरी 20 सेंटीमीटर बेस रही। बेबी कॉर्न इकर ले दर से दर कर दूरी 60 सेंटीमीटर रहले और पौधा से पौधा कर दूरी 15 सेंटीमीटर रहले बेस रही। आगे देखब कि बिहिन बुने कर गहराई का रहे चाहिए। बिहिन बुने कर माटी में गहराई तीन से चार सेंटीमीटर राखे बेस रहेल। खेत कटिक भिंजल रहे तभे बुने के चाहिए। अब बुन तो देली हमरे मन, तो अब उकर में उर्वरक कर प्रयोग करे है। उर्वरक कर प्रयोग कितना कितना करल जाए ताकि जिन्हर कर पैदावार बढ़िया से बढ़िया होए, तो इके जानब। इकर लगिन 120, 60 और 40 किलोग्राम एनपी के प्रति हेक्टर प्रयोग करे के चाहिए। नेत्रजन कर प्रयोग बिहिन लगाए बेरा 36 किलोग्राम या कि 80 किलोग्राम यूरिया प्रति हेक्टर में और धन बाइल आएक बेरा 30 किलोग्राम या कि पैंसठ किलोग्राम यूरिया प्रति हेक्टर में करे चाहिए। स्फूर स्फूर कर प्रयोग बिहिन लगाए बेरा 60 किलोग्राम या कि 30 किलोग्राम डीएपी में करे चाहिए। पोटास पोटास कर प्रयोग बिहिन लगाए बेरा 40 किलोग्राम या कि अड़सठ किलोग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास प्रति हेक्टर में करे चाहिए। खाद मन के कुंड में डाल के मिसाए लेवें, तले बिहिन के लगाए देवें। चलो देखब कि भाई पानी पटाए कर दरकार कैसन है। जखन गोड़ कर ठेवना तक फसल पहुंच जाए सेखन उके पटाए देख चाहिए, या कि सुखल भूई रहले पानी पटाए बहुत दरकार है। आगे देखब पानी निस्कायक। खेत में यदि बगरा पानी हो जाए तो पानी के निस्कायक उपाय करे चाहिए। चलो इकर बादे हमरे मन देखब कि पौधा में निकाई गुड़ाई कखन करल जाए। जिन्हर कर दर कर भीतरे हो चलाए के कोड़नी करें। पहिल धाव उपरिवेशन करल बादे दर में माटी चघाए देवें। अब फसल कर संरक्षण भाई इकरो में पिलुआ मन लागत है तो पिलुआ मन के रोके है, उकर रोकथाम करे है। इकर पिलुआ है डाटी टोका करे पिलुआ। ई पिलुआ कर छुआ पिलुआ डाटी के टोका कर के उकरे भीतरे कर भाग के खाए देल, जेकर चलते डायर कर आगू बटक भाग बाढ़े रुक जायल और मुरझाए के सूख जायल, जेके डेट हार्ट कहेन। इकर रोकथाम कालखे करे है। दानेदार पिलवा नासी कर प्रयोग पतई मनक ऊपरे चक्र में करले टोका करवा पिलवा के रोकल जा सकेल। फोरेट दस जी या कार्बोक्यूरॉन तीन जी कर प्रयोग बारह से पंद्रह दाना में फसल कर अकुआय कर दो हफ्ता बादे ऊपरी बटे करे चाहिए। जैसन जरूरत पड़े उसने ही मोनोक्रोटोफॉस एक दशमलव शून्य लीटर प्रति हेक्टर कर दर से छिड़के चाहिए। इकर में बीमारियों लागत है तो बीमारी कर रोकथाम का लखे करे है। बीमारी कर रोकथाम पहला है हेलमिमंथेस्योरियम ब्लाइट। पतई मन में लंबा या डोंगानियर भूरा रंगक या कत्था रंगक चकता भेटायल। चकता कर किनार भूरा रंगक होयल, मधे कर भाग असे अस करिया रंग में बदल जायल। इकर रोकथाम करे लगिन थीरम के तीन ग्राम चूरा से प्रति किलोग्राम बिहिन के दवाई कर लेवें। बीमारी जैसे शुरू होयल डायथेन जेड अठहत्तर या इंडोफिल एम पैंतालीस के दो दशमलव पाँच किलोग्राम प्रति एक हजार लीटर पानी में मिसाए के प्रति हेक्टर सात से आठ दिनक भीतरे छिड़के चाहिए। शीथ ब्लाइट पतई मन कर आधार और जिन्हर कर छिलका उपरे लील रंगक या राख रंगक चकता बन जायल। इकर रोकथाम करे लागिन कार्बेंडाजिम शून्य दशमलव पाँच किलोग्राम, हेक्लाकोनाजोल एक लीटर या इंडोफिल एम पैंतालीस कर दो किलोग्राम मात्रा के सौ लीटर पानी में मिसाए के प्रति हेक्टर कर दर से छिड़काव कर देवें। फसल तैयार होल बादे इकर कटनी का लखे करें। खरीफ मौसम कर फसल के मोचा निकले कर पैंतीस से चालीस दिनक बादे बाइल जखन पाइक जाए इकर कटनी कर देवें।